बॉलिवुट की खुबसूरत एक्ट्रेस एश्वरिया राय बच्चन ने बीते दिन यानि की एक नवंबर को अपना पचासवा बर्डे सेलिब्रेट किया लेकिन एक्ट्रेस के बर्डे सेलिब्रेशन में ना तो उनके पती अभिशेक बच्चन नजर आए और ना ही बच्चन परिवार का कोई भी सदस से इस सेलिब्रेशन का हिस्सा बना एक्ट्रिस ने अपनी लाडली बीटी अराधिया बच्चन और मा के साथ ही अपनी बर्डी का केक काटा जिसका वीडियो सूशल मीडिया पर खुब वाइरल भी हो रहा है जिसको देखने के बाद एक बाद फिर से नेटीजन्स ने बवाल खड़ा कर दिया है कि अभिशीक और एस्वरिया की शादी में एक आखिर का चल गया रहा है तरसल हुसने की मलिका कहे जाने वाली एस्वरिया राय ने अपना पचासवा बर्डे एक हॉस्पिटल के उधाटन समारों में मनाया था उनकी बेटी आराध्या और एक्ट्रिस की मा व्रिंदा तो इस सेलिबरेशन में नजर आई लेकिन एक्ट्रिस के पती अभिशीक बच्चन, सास जया बच्चन और ससल अमिताब बच्चन इस पार्टी से नादारत दिखाई दिया साथ ही किसी ने एक्ट्रिस को सोशल मीडिया पर बर्डे तक भी विश नहीं किया जिसके बाद एक्ट्रिस के फैंस ने सोशल मीडिया पर बवाल मचा दिया और अभिशीक को जम कर खरी खोटी भी सुनाते हुए दिखाई दे रहे है वहीं जब एक लंबे इंतिजार के बाद अभिशीक ने एश्वर्या के लिए पोस्ट शेयर की तो वो भी लोगों को काफी फीकी दिखाई दी क्योंकि एक्टर ने एश की एक तस्वीर शेयर की और उसकी कैप्शिन में उन्होंने सिर्फ हैपी बर्ड दे लिखा था ये सब देखकर नेटीजन सब ये अंदाजा भी लगाने लगे हैं कि दोनों के शादी में कुछ तोवन बन चल रही है इसलिए अभिशीक ने इतनी सूखी सी पोस्ट डाली है इतना ही नहीं एक यूजर ने अभिशीक पर तंज करते हुए लिखा है कितने दुख की बात है ये आपकी पतनी की पचासवे जनम दिन की सबसे फॉर्मल बर्ड देविश है आप न केवल एक बुरे अभिनेता हैं बलकि एक बुरे पती और पिता भी है तो वहीं एक यूजर ने कमेंट कर लिखा है आप अपने पिता के लिए तो आर्टिकल साइज का नोड लिखते हैं और पतनी के लिए सिर्फ ये एश्वरिया आपसे अच्छा कोई डिजर्ब करती है इतना ही नहीं एक यूजर ने तो ये तक कह डाला है कि आप अपनी वीवी से इतना जलते क्यों हों वहीं एक ने लिखा है इसमें प्लीज कुछ तो एड़ कीजिए जैसे की माई दार्लिंग इतना सूखा क्यों है वहीं अब अभिशेक के इस फीके से पोस्ट को देखने के बाद फैंस लगातार उन्हें ट्रोल करते हुए दिखाई दे रहे हैं बता दे कि ये पहला मौका नहीं है जब अभिशेक को एश्वरिया के लिए ट्रोल किया जा रहा है बलकि अधिकान समय ऐसा होता है जब ये दोनों ही कपल अलग-अलग स्पोट किये जाते हैं जिसके कारण लगातार अभिशेक बच्चन पर सवाथ खड़े किये जा रहे है लेकिन अश्वरिया और अभिशेक के रिस्ते पर आपकी क्या राय है ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बिताईएगा ऐसे ही और भी खबरे जानने के लिए देखते रहे है पॉलिवड के इसरी